हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको Online First Unit Test कैसे देना है। सबसे पहले आपको स्कॉलर्स ईआरपी ऐप को ओपन करना है। उसके बाद आपको नोटिफिकेशन ऑप्शन में जाना है। आपके टेस्ट का लिंक उसमें दिया हुआ होगा, उस टेस्ट लिंक को आपको ऑन करना है। इसमें आपके टेस्ट का नाम लिखा हुआ है, First Unit Test क्लास, जो आपकी क्लास है वो क्लास इसमें लिखी हुई होगी। आपके पास टेस्ट देने के लिए सिर्फ थर्टी मिनट्स का टाइम होगा। सो फर्स्ट आपको उसमें रोल नंबर एंटर करना है। रोल नंबर और आपके एसआर नंबर दोनों एक ही हैं। जिस भी स्टूडेंट्स को अपने एसआर नंबर नहीं पता है वो स्कॉलर्स ऐप में स्टूडेंट्स प्रोफाइल में जाकर अपना एसआर व विद्यार्थी का नाम और अपने फादर्स नेम को वहाँ से जांच कर लेवें। सबसे पहले आपको रोल नंबर एंटर करना है, उसके बाद स्टूडेंट नेम एंटर करना है, फादर्स नेम लिखना है और नेक्स्ट ऑप्शन पे जाना है। नेक्स्ट पर जाने के बाद आपके सामने क्वेश्चंस आएंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चन टोटल ट्वेंटी होंगे, जिसमें टेन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस और ten one word answer question होंगे। किसी सब्जेक्ट में आपके ट्रू फॉल्स और फिल इन द ब्लैंक्स भी हो सकते हैं, तो इन क्वेश्चंस को कैसे करना है आपको, देखिए ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में आपको राइट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। जितने आपके क्वेश्चंस दिए हुए हैं वो सारे करने हैं और फिर आपको नेक्स्ट पर जाना है। वन वर्ड आंसर में आपको आंसर टाइप करना है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चंस पे जाना है। अगर आपके पास fill in the blanks questions हैं तो उसके अंदर आपको फिल इन द ब्लैंक्स खाली जगह में क्या वर्ड आएगा वो वर्ड आपको टाइप करना है। और ट्रू फॉल्स में आपको ट्रू है तो ट्रू सेलेक्ट करना है एंड फॉल्स है तो एफ सेलेक्ट करना है। जैसे ही आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस हो जाते हैं आपको टाइम एंड होने से पहले ही सबमिट कर देना है। मैथ्स के क्वेश्चन में आपको ध्यान रखना है, ओनली फॉर उसमें आंसर टाइप करना है। अगर आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आप किसी दूसरे पेपर पे उस क्वेश्चंस को सॉल्व करके उसमें आंसर डायरेक्ट टाइप कर देना है। और एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, टाइमिंग लिमिट होगा, आपके थर्टी मिनट एक पेपर को करने में मिलेगा। और उस मैथ्स के क्वेश्चन में आपको ध्यान रखना है।